Welcome Shilpi Ki Duniya. अगर आप नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज मैं बनाने जा रही हूँ वेज टिक्की बर्गर। तो इसके लिए मैंने प्याज, टमाटर और खीरे को पतले पतले स्लाइस में कट करके रखा है। अब इसे मैं एक बाउल में या एक किसी एक बर्तन में डाल के मिक्स करूँगी। अब आप देख रहे हैं। अब इसमें मैं मोनीज़ डालूँगी। ये अच्छे से डालेंगे हम। ये जितने अच्छे से रहेगा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हम लोग जानते हैं कि बर्गर हम आजकल के टाइम में बर्गर सबको बहुत पसंद है। अब ये रहा black pepper and pink salt है इसमें। अब इसे मैं डाल देती हूँ। मैं आप लोगों को दिखा के डाल रही हूँ कि क्या-क्या मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। ये बहुत टेस्टी लगेगा खाने पे, तो आप लोग भी ट्राई कीजिए। आप लोग के बच्चे बहुत खुश होंगे और आप लोग भी घर में बना रहे हैं तो बहुत हेल्दी होगा। बहुत हाइजीनिक तरीके से हम घर में बना लेते हैं। और बर्गर ऐसा देखिए, मैंने ब्लैक पेपर और पिंक साल्ट डाल दिया है। अब क्या है ना कि बर्गर जो है वो हमार आजकल, अब ये रेड चिली फ्लेक्स है, ये रेड चिली फ्लेक्स मैं आप लोगों को दिखा के डाल रही हूँ सब कुछ। तो थोड़ा सा मैं इसे रेड चिली फ्लेक्स इसमें डालूँगी। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, अगर तीखा पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, नहीं तो कम डालिएगा। अब पिज़्ज़ा पास्ता सिजलर्स है, इसे थोड़ा सा डालूँगी मैं। अब इन सबको मैं मिक्स कर दूँगी एक स्पून से। अब आजकल के टाइम पे क्या है ना, बच्चे इनफैक्ट हर उम्र के इंसान को बर्गर बहुत पसंद आ रहा है। युवा पीढ़ी बर्गर बहुत ज़्यादा मार्केट में प्रचलित हो गया है। तो हम लोग घर पे बनाते हैं और बच्चे को बहुत फास्ट अगर हम लंच देना चाहते हैं टिफ़िन में स्कूल ले जाने के लिए, तो बच्चे भी खुश हो जाएंगे और हमारा भी जल्दी से बन जाएगा। अब ये रहा बर्गर बन। अब इसे मैं कट करके दिखा रही हूँ आपको। देखिए ये ऐसे कट हो गया है। अब इसमें मैं पहले सबसे पहले टमाटो सॉस डाल रही हूँ।
इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, सब साइड, पूरे साइड में फैला देंगे इसे, जो टमाटो सॉस है मेरा। अब मैंने ग्रीन चटनी बनाई है धनिया धनिया पत्ते की। ये मैं आपको नेक्स्ट रेसिपी में बताऊंगी कि ग्रीन चटनी कैसे बनाई हूँ। वैसे आप नॉर्मल भी चटनी बना सकते हैं, ग्रीन चटनी जो आपके घर में अवेलेबल हो। अब ये रहा बंद गोभी जो होता है उसका लेयर है पतला, एक लंबा सा लेयर निकाल के आप इस पर चिपका सकते हैं। अब ये रहा मेरा आलू टिक्की। आलू टिक्की से बर्गर और स्वादिष्ट हो जाएगा। अब इस पर मैं टमाटर मिला रही डाल रही हूँ। सबसे पहले टमाटर का फर्स्ट लेयर, फिर सेकेंड में खीरा, इसके बाद प्याज। नेक्स्ट मैं आप लोगों को टिक्की की रेसिपी बताऊंगी कि कुरकुरे टिक्की कैसे बनते हैं। अब ये फ्रेश क्रीम है, ये सब मार्केट में ग्रॉसरी के शॉप में इजीली आप लोगों को सब कुछ अवेलेबल हो जाएगा। ये रहा चीज़। हम्म, अब इसको दोनों को बंद कर दिए मैंने। हम्म, अब इसको हल्का सा दबा दी हूँ। अब हल्का सा कढ़ाई में ऑलिव ऑयल डालूँगी मैं एक चम्मच। अब इसको अच्छे से फैला ली। अब इसमें जो मैंने बर्गर रेडी करके रखा है इसको डाल देती हूँ। अब इसमें थोड़ा सा चीज़ है तो इसको मैं ढक देती हूँ कि चीज़ मेल्ट हो जाए हमारा। अब मैं वो पकड़ा है, फिर मैं एक और आप लोगों को बना के दिखाती हूँ। ये रहा, ये देखिए ये बन जो है आपस में सटा हुआ है। अब मैंने टमाटो सॉस, उसके बाद फिर धनिया पत्ते की चटनी, ये बंद गोभी, ये रहा हमारा आलू टिक्की। इसके बाद मैं खीरा। आप लोग भी बनाइए घर पे, बच्चे बहुत खुश होंगे और बहुत ही बहुत ही टेस्टी बनेगा। और मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आप लोगों का कैसा बना है। ये प्याज, अब इसके ऊपर टमाटर, हम्म, अब इसके ऊपर चीज़ जो मैंने क्रश करके रखा है चीज़ को, ये चीज़ मैं डाल रही हूँ। अब इसके बाद ये पैक हो गया। अब ये बंद, इसी तरह मैं इसे, अब देखिए ये मेरा एकदम फोर हंड्रेड टेम्परेचर पे, एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे मैंने रखा है। अब दोनों साइड से मैं पका दूँगी। हम्म, एक साइड से पक गया है, अब ये दूसरे साइड से भी पक जाए हल्का सा। इसको कम फ्लेम पे फिर उतने ही टाइम के लिए दो मिनट में ये बन के रेडी है। ये बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही अच्छा बना है और आप लोग भी बनाएं और मेरे साथ शेयर कीजिए कि ये कैसा बना है burger, aloo tikki burger. Thank you, thank you so much.